नमस्कार दोस्तों, मैं माधवी आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है studycoach. दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन। दोस्तों आपका कल एग्ज़ाम है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन तो ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि इनमें से ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे दोस्तों। और ऐसे ही क्वेश्चन पेपरों में आते हैं आपके एग्ज़ाम में, तो आप देख लेना, देख लेना अपना ये क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के ये क्वेश्चंस भी। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। हम क्वेश्चन नंबर एक, what is the average of first five multiples of twelve. दोस्तों ऑप्शन इसमें दे बताना है फर्स्ट फाइव मल्टीपल्स उसके एवरेज बताना है हमें, जो first five, five multiples of twelve के, ठीक है ना। तो उसका ऑप्शन दे रखा है हमें, option number A thirty six, B दे रखा है थर्टी एट, सी दे रखा है फोर्टी और डी दे रखा है फोर्टी टू। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए जो है बिल्कुल ठीक है, जो थर्टी सिक्स है। तो देखिए दोस्तों मैं आपके लिए इसमें सोल्यूशंस भी लेके आई हूँ, आप इसको देख लीजिएगा क्योंकि अभी हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है आपको सोल्यूशन समझाने के लिए, क्योंकि अगर हमने सोल्यूशन समझाया तो ये वीडियो बहुत ही बड़ी हो जाएगी और अभी टाइम बहुत कम है। तो जल्दी जल्दी इस, इन क्वेश्चनों को देख लेते हैं, आप सोल्यूशन अपने आप देख लीजिएगा। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड लेते हैं। What is the difference in the place value of five in the numeral seven five four eight five three. तो दोस्तों प्लेस वैल्यू निकालनी है फाइव की और इसका आंसर है ऑप्शन ए दे रखा है forty nine five, forty nine thousand five hundred, B दे रखा है four double nine five zero, C दे रखा है four five triple zero and D दे रखा है फोर नाइन नाइन फोर जीरो। तो दोस्तों इसका आंसर हमारा ऑप्शन बी है forty nine sorry forty nine thousand nine fifty, four nine nine five zero. तो दोस्तों इसका आंसर सोल्यूशन मैंने दे, नीचे दे रखा है, कर रखा है, तो आप देख लेना एक बार वीडियो को पॉज करके। हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं और अपनी वीडियो को आपको पूरा दिखा देते हैं जल्दी जल्दी। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड लेते हैं, what is the compound interest. Compound interest निकालना है और जिसमें हमें दे रखा है रेट दे रखा है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और ईयर्स दे रखा है टू ईयर और इंटरेस्ट दे रखा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है हमें फोर हंड्रेड, फोर परसेंट। तो, तो, तो इसका रेट वो कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल देना दोस्तों। इसका मैंने सोल्यूशन नहीं दे रखा है, इसका फॉर्मूला लगा के आप सीधा कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल सकते हो। तो इसका आंसर है हमारा ऑप्शन बी, तो ज़रूर निकाल लीजिएगा आप। हम ऐसे ही क्वेश्चन लेके आए हैं दोस्तों जो पेपरों में और आपके पेपरों में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे दोस्तों। तो इससे थोड़ा सा हिंट मिल जाएगा आपको कि कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे, इनको अपने माइंड में ज़रूर रखना दोस्तों, क्या पता इनमें से कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं आपके एग्जाम के अंदर, तो आप ज़रूर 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 देख लीजिएगा। ये आप नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। दोस्तों ये कैलेंडर का क्वेश्चन है। If the January one ninety six, यानी एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे वाज मंडे, यानी कि एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को क्या था, सोमवार था दोस्तों। What, what day of the week was January one ninety seven. दोस्तों एक जनवरी उन्नीस सौ सतानवे को कौन सा दिन था वीक का, ये बताना है।
तो इसमें ऑप्शन दे रखा है ए थर्सडे, बी दे रखा है वेडनेसडे, सी दे रखा है फ्राइडे एंड डी दे रखा है संडे। तो दोस्तों हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है वेडनेसडे। दोस्तों इसका सोल्यूशन दे रखा है मैंने, आगे देख लीजिएगा आप कैसे सोल्यूशन। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को, आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उनको भी थोड़ी सी हेल्प मिल सके ओपन मैट के अंदर, क्योंकि कल आपका एग्जाम है और जल्दी से अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा आप ओपन मैट की और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के ये क्वेश्चन जरूर देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं question number five, forty percent of two eighty, two eighty का फोर्टी परसेंट निकालना है दोस्तों, तो इसका आंसर हमारा ए है एक सौ बारह। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं फटाफट से जल्दी से क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। Find, find the value of twenty five percent of ten percent of rate eight hundred. जो एट हंड्रेड का टेन परसेंट है और उसका भी ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा ये बताना है दोस्तों। तो ए ओ दे रखा ट्वेंटी फाइव, बी दे रखा ट्वेंटी, सी दे रखा थर्टी एंड डी दे रखा है थर्टी फाइव। दोस्तों तो इसको, इसका आंसर हमारा ऑप्शन बी है जो है ट्वेंटी। तो उसका सोल्यूशन नीचे दे रखा है मैंने कैसे कैसे करना है। एट हंड्रेड का पहले टेन परसेंट निकालना है, फिर पूरे का हमने क्या करा ट्वेंटी फाइव परसेंट निकाल दिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट से। Question number seven, Suresh borrows rate thirty six thousand from Mahesh at the rate of interest, कितने, कितने रुपए कितने परसेंट इंटरेस्ट में लेता है, सिक्स परसेंट इंटरेस्ट पे लेता है एस आई साधारण ब्याज से। तो at the, at the end of four year, दोस्तों यहाँ पे फोर ईयर नहीं है, यहाँ पे सिक्स ईयर है। At the end of six year how much interest Suresh has to pay along with the principal amount. दोस्तों यहाँ पे सिक्स ईयर्स कर लीजिएगा और तब अपना क्वेश्चन सॉल्यूशन सॉल्व, सॉल्व करिएगा। तो इसका जो आंसर है हमारा ऑप्शन बी जो है बिल्कुल ठीक है, बारह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये इसका अमाउंट जो भी है अमाउंट है दोस्तों। और उसका सोल्यूशन देखो कैसे कैसे करना है। बारह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये उसका आंसर है दोस्तों। तो जो हमारा उसका प्रिंसिपल देखा थर्टी सिक्स थाउजेंड और रेट दे रखा है कितना सिक्स परसेंट और नंबर ऑफ टाइम ईयर दे रखा है कितना सिक्स ईयर। मैंने आपको बता रखा था कि हमारी रेट में वो टाइमिंग थोड़ी गलती हो गई थी, वहाँ पे फोर की जगह सिक्स कर लीजिएगा और फिर अपना सोल्यूशन कर लीजिएगा। साधारण ब्याज का सिंपल फॉर्मूला लगाया है हमने और फिर सीधा सोल्यूशन कर दिया, उसका इंटरेस्ट पता चल जाएगा कितना अमाउंट हो जाएगा। ठीक है ना दोस्तों, आगे बढ़ते हैं फटाफट से। Question number seven, A ratio B ratio C is in the ratio of three ratio ratio two ratio five. How much the money will C get out the get out of rate twelve sixty. दो जो दो दो सौ बारह सौ साठ में से जो सी का सी का पार्ट होगा कितना भाग मिलेगा ये बताना है हमें। उसे दे रखा है तीन अनुपात पाँच, दो अनुपात पाँच दे रखा है। जो सी का भाग है वो कितना उसको मिलेगा दो बारह सौ साठ में से। तो, तो आंसर हमारा है ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस, इनमें से कोई भी नहीं है दोस्तों, दो सौ बावन भी नहीं है, एक सौ पच्चीस भी नहीं है और सी पाँच सौ तीन भी नहीं है। तो जो आंसर हमें वो निकालना है, क्या कैसे किया है हमने ये बता देती हूँ एक बार। सी का शेयर निकालना है हमें, तो सी का रेशियो बटे में सम ऑफ रेशियो, तो सी का रेशियो कितना था, फाइव था, वो फाइव लिख दिया हमने। और सम ऑफ रेशियो यानी कि तीनों को प्लस कर देना। देखो दोस्तों three plus two plus five कितना होगा, टेन हो गया, बटे में टेन आ गया। मल्टीप्लाई में टोटल कितना दे रखा था हमें, कितने में से कितने का निकालना है, बारह सौ साठ का निकालना है। तो बारह सौ साठ मैंने मल्टीप्लाई में लिख दिया और पूरा आंसर हमारा काट काट कर ये जो हमारा सॉल्यूशन करके कितना आया, छः सौ तीस रुपये आ गया। यानी कितना आएगा उसका, कितने मिलेंगे, छः सौ तीस रुपये हो गए। सी का पार्ट कितना होगा, छः सौ तीस का। तो इसका क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं एक बार, एक सेकंड दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन दो बार हो चुका है तो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। Find the missing term of the giving expression, जो मिसिंग टर्म निकालनी है हमें दोस्तों, तो आगे देखते हैं। और इसका ए दे रखा दो सौ सतारह दशमलव छः चार चार और बी दे रखा दो सौ अठारह दशमलव सात चार चार और सी दे रखा दो सौ सत्रह दशमलव सेवन फोर फोर और डी दे रखा है हमें दो सौ two seventy point eight four four. तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन बी है two eighty point seven four four. जो आंसर है मैंने बता रखा है आपको, नीचे सोल्यूशन करके दे रखा है, आप देख लीजिएगा एक बार सोल्यूशन कैसे करना है। आगे पढ़ते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर टेन है दोस्तों ये, द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू निकालनी है दोस्तों, कैसे कैसे करना है ये दे रखा है हमें। फोर्टीन की स्क्वायर दे रखी है, माइनस सेवन की स्क्वायर मल्टीप्लाई में टू बटे पूरे के बटे में सेवन बाई फोर है, सेवन मल्टीप्लाई फोर है। तो इसका ऑप्शन जो है हमारा डी बिल्कुल ठीक है। लेकिन आगे बढ़ते फटाफट से क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। If the thirty percent of the certain number is a twelve point six, what is the number. तो नंबर बताना है दोस्तों। इसका क्वेश्चन सॉरी इसका ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन ए देखा ट्वेंटी फोर, बी दे रखा है फोर्टी टू और सी देखा ट्वेंटी थ्री और डी देखा थर्टी टू। तो इसका आंसर हमारा बी ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक है, फोर्टी टू। इसका सोल्यूशन नीचे दे रखा है मैंने, आप देख लीजिएगा कैसे कैसे करना है। जो हमारा नंबर था वो नंबर को एक्स मान लिया, उसका thirty thirty percent thirty percent कितना था, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स था, वो वैसे वैसे करके निकाल दिया है। सोल्यूशन करके आप देख लेना कैसे निकाला है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं दोस्तों। Complete the series two five nine ninety nine thirty five, ये कौन सी सीरीज में चल रहे हैं ये बताना है दोस्तों। तो हमने क्या किया, दो को गुना कर दी दो से, यानी कि दो को दो, दो से गुना करके प्लस वन कर देना है, ठीक है। अब नीचे फाइव कैसे बना, देखो देखिए दोस्तों, फाइव की मल्टीप्लाई सॉरी नाइन कैसे बना ये बताना है, क्योंकि फाइव तो बना दिया हमने, टू की पावर टू मल्टीप्लाई में टू करके प्लस में वन कर दिया। अब फाइव सॉरी नाइन कैसे बना ये बताना है। फाइव को मल्टीप्लाई करना है टू से, फाइव की मल्टीप्लाई करो टू से और माइनस कर दो वन, ठीक है ना, नाइन बन गया। फाइव मल्टीप्लाई टेन टू और टेन को कर दो, टेन कर दो माइनस, यानी कि एक प्लस करना है और एक माइनस करना है, दुगना करके उसे एक प्लस करना है एक माइनस करना है, ठीक है। ऐसी नाइन को मल्टीप्लाई कर दिया टू से और फिर प्लस कर दिया वन, फिर नाइनटीन को मल्टीप्लाई कर दिया टू से और फिर कर दिया माइनस वन, ठीक है दोस्तों। इस तरह से हमने आंसर निकाल दिया। आगे बढ़ते फटाफट से जल्दी आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दोस्तों ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया है, अभी मैंने ऊपर समझाया है आपको ये क्वेश्चन, तो इसको देख, इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं। What is the average of first five natural number. तो उसकी एवरेज निकालनी है फर्स्ट फाइव नेचुरल नंबर की। नेचुरल नंबर कौन कौन से दोस्तों, इस बारे में अच्छे से देख लेना कौन कौन से होते हैं, अभी बता देते हैं आपको। क्वेश्चन जो है नेचुरल नंबर होते हैं हमारे एक दो तीन चार पाँच, इन सब का क्या होता है टोटल करना है, एवरेज निकालनी है। इन सब का टोटल किया हमने कितना, पंद्रह आ गया। और टोटल क्वांटिटी कितनी थी, पाँच थी हमारी, तो पाँच नेचुरल नंबर थे, तो पंद्रह बटे में पाँच, इसको इसको काटा तो वो थोड़ी सी कटपिट कर दी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, तो थ्री जो होगी हमारी एवरेज आ गया। सी आंसर बिल्कुल ठीक है हमारा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं एक बार। The H C F of two number is twenty three and the other two factor of their LCM and third two factors of their LCM are thirteen and fourteen. The larger of two the two number is, तो ये बताना है हमें दोस्तों। तो इसका आंसर है हमारा ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है, जो मैंने दे रखा है सोल्यूशन करके आपको, आप देख लेना कैसे किया है। Question number fourteen, the greatest number of four digit which is the divisible by fifteen, twenty five, forty and seventy five. तो जो ग्रेटेस्ट नंबर है वो बताना है, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों फोर डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा होता है, double nine double nine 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 ये होता है हमारा। एलसीएम निकाल दिया हमने पंद्रह पच्चीस और चालीस पचहत्तर का, तो इसका एलसीएम आया हमारा छः सौ। और छः सौ को क्या किया हमने, छः सौ को डिवाइड कर दिया नाइन, वो सबसे जो ग्रेटेस्ट नंबर था उससे डिवाइड करके रिमाइंडर क्या बचा हमारा थ्री नाइन्टी नाइन। जो रिमाइंडर था ना उसको ग्रेटेस्ट नंबर से माइनस कर दो, आंसर आ जाएगा दोस्तों हमारा। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पेपरों में आते हैं दोस्तों, ये जरूर देख लेना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आ जाते हैं पेपरों में, तो आप देख लेना प्लीज़। आगे बढ़ते हैं फटाफट से, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। Find the lowest common multiple of twenty five thirty. तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, तो लोएस्ट नंबर निकालना है, एलसीएम निकाल देना इन सबका, आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर, इसका आंसर है option C three sixty. Question number sixteen देख लेते हैं एक बार दोस्तों। The sides of the triangle are in the ratio ten ratio twenty four ratio twenty six and its perimeter दे रखा है कितना, थ्री हंड्रेड मीटर। दोस्तों व्हाट इज द एरिया निकालना है हमें, एरिया इसका कितना है, तो इसका आंसर जो है ट्वेंटी फाइव ए दे रखा है, twenty five hundred metre square है, बी दे रखा है twenty sorry three thousand metre square है, और सी दे रखा है thirty five hundred metre square है, और डी दे रखा है फोर थाउजेंड मीटर स्क्वायर है। तो दोस्तों इसका आंसर जो है हमारा ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है। सोल्यूशन मैंने नीचे आपको दे रखा है कैसे कैसे करना है दोस्तों, इसको एक बार देख लेना। आगे बढ़ते फटाफट से जल्दी से क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लेते हैं अपना। अगर आपको सोल्यूशन में कुछ डाउट्स हो रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपको सोल्यूशन के में कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में आप हमसे पूछ सकते हैं कौन से क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम आ रही है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लेते हैं एक बार। The sum of the digits of a two digit number is fourteen and the difference between the digit is two. Which of the which which of the following can be that number, ये बताना है कौन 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 सा नंबर है वो। तो इसका ऑप्शन डी जो बिल्कुल ठीक है, सिक्सटी एट और एट्टी सिक्स है। तो देख लेना दोस्तों, इसके मैंने कैसे कैसे वो बनाए हैं, समीकरण उसे सॉल्व किया है, समीकरण एक और दो करके। तो आगे देखते हैं फटाफट से question number eighteen. Ram spend seventy percent of his salary and deposit eighty sorry deposit fifteen percent of his salary in the bank. If he is left with the rate fifty hundred fifteen hundred what is the what is his monthly salary, ये निकालना है हमें। तो ए जो है नाइन थाउजेंड दे रखा है, बी दे रखा है नाइन्टी फाइव हंड्रेड, सी दे रखा है टेन थाउजेंड, डी दे रखा है टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो दोस्तों इसकी सैलरी निकालनी है, मंथली सैलरी कितनी होगी, जो ऑप्शन हमारा है वो ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है, टेन थाउजेंड है। तो दोस्तों एक बार देख, ऑप्शन सी जो है हमारा बिल्कुल ठीक है। तो इसका सोल्यूशन एक बार देख लेना आप कैसे कैसे किया है ये क्वेश्चन। हम आप जल्दी से आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। Simran is a younger than Summer Simarjeet by seven year. जो सिमरन है वो सात साल छोटी है सिमरजीत से। And the ratio of their age, इन दोनों का एज का वो जो रेशियो है वो सेवन रेशियो नाइन दे रखा है। What is the age of Simran, Simran की एज निकालनी है दोस्तों। तो पहला ए क्वेश्चन ऑप्शन दे रखा है ए ट्वेंटी फोर, बी दे रखा है twenty three point five years और सी दे रखा है twenty four point five years और डी दे रखा है ट्वेंटी फाइव ईयर्स। दोस्तों इसका ऑप्शन सी जो है हमारा बिल्कुल ठीक है, twenty four point five years दोस्तों। और इसका सोल्यूशन नीचे दे रखा है मैंने, कैसे कैसे करना है आपको, तो एक बार देख लेना सोल्यूशन। आगे बढ़ते फटाफट। Question number twenty, by selling a property for for rate forty five thousand a person incurs a loss of ten percent, find the selling price to gain the profit of fifteen percent. दोस्तों एक जो प्रॉपर्टी खरीद, एक पर्सन ने प्रॉपर्टी खरीदी थी कितने की, फोर्टी फाइव थाउजेंड की बेची थी, सॉरी एक, एक आदमी ने पैंतालीस हज़ार की प्रॉपर्टी बेची थी जिसमें उसको नुकसान हो गया कितना, टेन परसेंट का हानि हो गई है। तो फाइंड द सेलिंग प्राइस, उसका सेलिंग प्राइस निकालना है कि उसे फिफ्टीन परसेंट का गेन हो, वो कितने में बेचे ये बताना है उसे। तो सेलिंग प्राइस बताना है उसे कि उसे गेन हो जाए। तो ऑप्शन दे रखा है पचपन हज़ार, बी दे रखा है साठ हज़ार, सी दे रखा है सत्तावन हज़ार पाँच सौ और डी दे रखा है अट्ठावन हज़ार। तो दोस्तों इसका जो आंसर हमारा ऑप्शन सी है बिल्कुल ठीक, सत्तावन हज़ार पाँच सौ। और कैसे दे रखा है, कैसे कर रखा है, ये मैंने आपको नीचे बता रखा है, तो आप देख लेना, ठीक है ना। Question number twenty one, there are two number, सही है, H C F of both the number is eleven and their LCM, जो उनका एलसीएम सॉरी जो उनका एचसीएफ है वो ग्यारह है और एलसीएम कितना है six ninety three. If the first number, उसको फर्स्ट नंबर तो मैं बता रखा है सेवेंटी सेवन है, find the second number, second second number निकालना है दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन आते हैं पेपरों में तो पूछ ले, देख लेना आप, ऐसे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना एक बार। तो ये देखिए क्वेश्चन सॉल्यूशन कर दिखा है।
आगे बढ़ते फटाफट से जल्दी से, इसका ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है, 99 है। क्वेश्चन नंबर 22 देख लेते हैं। यहाँ पे ही लिखा हुआ है दोस्तों, द आना था। The LCM of two number is 8919 and their sum is one triple zero one, one thousand, और जो उनका एलसीएम था कितना, 800 919, ठीक है ना। The two number is are, the two number are, कौन कौन से दो नंबर है वो बताना है हमें दोस्तों। तो दो नंबर हमारा ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है, 991 एंड 9। और कैसे क्या है ये आप देख लेना, ठीक है ना। वीडियो को पॉज करके आप हमारे आंसर देख सकते हैं सोल्यूशन में। दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अपने आप से पहले क्वेश्चन करेंगे, अगर आपसे नहीं होता है तब आप ये सोल्यूशन देखेंगे, ठीक है ना। इसको सोल्यूशन, इन क्वेश्चनों को सॉल्व जरूर कर लीजिएगा। तो कंप्लीट द सीरीज़, ये सीरीज़ कंप्लीट करनी है दोस्तों, लेकिन ये सीरीज़ मैं आपको आगे करा चुकी हूँ तो इसको नहीं कराते हैं, वही सीरीज़ है दोस्तों। दो को मल्टीप्लाई करना है, पहले दुगना करके उसमें एक जोड़ना है, फिर एक घटाना है, एक जोड़ना है, फिर एक घटाना है। ऐसे दो को जोड़ के और एक प्लस करोगे, दुगना कर दो, दो दूनी चार जमा एक करो पाँच आ गया। ऐसे पाँच को दुगना करो, पाँच दूनी दस, दस में एक माइनस कर दो, ठीक है ना, ऐसे करना है। तो आगे number 24, in how many year the compounders on rate 10,000 at the rate of 10% will be 2100 हो जाए। तो ये बताना है कि उसके कित-, कितने सालों बाद इसको इक्कीस, इक्कीस सौ हो जाएंगे, ये बताना है। इंटरेस्ट कितना 2100 हो जाएगा। तो ये देखिए इसका आंसर हमारा ऑप्शन बी है जो बिल्कुल ठीक है, 2 इयर्स। और इसका प्रिंसिपल 10,000 है, रेट देखा 10% और सी आई कितना देखा, कंपाउंडर्स कितना देखा 2100। तो उसका टाइम पीरियड निकालना है कितने सालों बाद हो जाएगा, और ये हमारा सोल्यूशन है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं, which of the following year is not a leap year. दोस्तों कैलेंडर के बारे में अच्छे से जानकारी ले लेना कि लीप ईयर कौन सा होता है और कौन सा नहीं है, ये बताना है। इसके अंदर एट ए दे रखा है 800, बी दे रखा है 700, सी दे रखा है 1600, डी दे रखा है 2000। तो जो हमारा आंसर है वो बी है, 700 जो है वो लीप ईयर नहीं है। तो उसका सोल्यूशन भी मैंने नीचे दे रखा है आपको, आप देख लीजिएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारे क्वेश्चन 25 क्वेश्चन पूरे कंप्लीट होते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन। आशा करती हूँ आपको बहुत हेल्पफुल रहेंगे आपके एग्जाम के लिए। कल आपका एग्जाम है, उसके लिए आपको बेस्ट ऑफ लक कहना चाहती हूँ मैं आपको। आज की डेट में ही दोस्तों हम शायद आपके लिए रीजनिंग के क्वेश्चंस भी लेके आएंगे ताकि आपको थोड़ी सी हेल्प मिल सके रीजनिंग में भी और आप अपना एग्जाम अच्छे से करोगे फिर। तो दोस्तों रीजनिंग के में भी कुछ क्वेश्चंस लेके आएंगे आपके लिए। बहुत आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी हमारी, और अगर आपको पसंद आती है तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी हमारे वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी थोड़ी हेल्प मिल सके दोस्तों। तो धन्यवाद दोस्तों।